ज्योतिश शास्त्र के अनुसार ग्रहों का गोचर व्यक्ति के जीवन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। जब भी कोई ग्रह राशी परिवर्थन कर गोचर करता है, तो इसका असर सभी राशियों के जातकों पर पड़ता है। तो चलिए, जानते हैं बुद्ध ग्र के गोचर का आपकी राशी पर क्या असर होगा। जिसे ग्रहों का राचकुमार भी कहा जाता है। धन, संपत्ति, वैभव और मानसम्मान प्रदान करने वाला ग्रह है। ज्योतिश शास्त्र के अनुसार गोचर जल्द ही होने वाला है और इसका प्रभाव कई राशियों प और नकारात्मक दोनों ही हो सकता है। आईए, विस्तार से जानते हैं कि बुद्ग्रह का यहां गोचर आपकी राशी पर कैसा प्रभाव डालेगा। के जातकों को अपने व्यवसाय और करियर में प्रगती मिलेगी। हालांकी सेहत का ध्यान रखना होगा। व्रिशब राशी आर्थिक स्थिती में सुधार होगा और नए निवेश के अवसर मिल सकते हैं। पारिवारिक जीवन में भी सुक्षानती बनी रहेगी। तो संपत्ती से संबंधित या फिर कोई भी इनको फोरविलर लेना है या कोई इनकी पुरानी डील चल रही है जिसमें इनको अच्छा पैसा आना है अच्छी इंकम होनी है या कोई जो संबंधित बात चल रही है जो ट्राई कर रहे हैं कन्या राशी वाले तो कन्या राशी के जातकों के लिए आत्म विश्वास में वृद्धी और सामाजिक प्रतिष्ठा में सुधार लाएगा। सिंग राशी इस गोचर से सिंग राशी के जातकों को अपने स्वास्थे का ध्यान रखना होगा। वित्तिय मामलों में सतर्क रहें। कन्या राशी बुद्ध के गोचर से कन्या राशी के जातकों की किस्मत खुलेगी। नौकरी में तरक्की और व्यापार में लाब मिलेगा। तुला राशी बुद्ध का गोचर तुला राशी के जातकों के लिए अच्छा रहेगा। पारिवारिक जीवन में सुक्षान्ती और आर्थिक लाब होगा। वृष्चिक राशी इस गोचर से वृष्चिक राशी के जातकों को अपने करियर में नए अवसर मिलेंगे। धन का आगमन हो सकता है। धनू राशी बुध का गोचर धनू राशी के जातकों के लिए मिला जुला रहेगा। वित्तियम मामलों में सतर्प्ता बढ़तें और सेहत का ध्यान रखें। मकर राशी बुध के गोचर से मकर राशी के जातकों को करियर में नए उचाया मिलेंगी। आर्थिक स्थिती में सुधार होगा। कुम्ब राशी इस गोचर से कुम्ब राशी के जातकों के लिए पारिवारिक जीवन में सुक्षानती रहेगी। आर्थिक लाब और नए निवेश के अवसर मिलेंगे। मीन राशी, बुद्ध का गोचर मीन राशी के जातपों के लिए अच्छा रहेगा, करियर में तरक्की और धन लाब होगा, तो दोस्तों यह था बुद्ध ग्रह के गोचर का आपकी राशी पर प्रभाव, आशा है कि यह जानकारी आपके लिए लापदायक सिध्ध होगी, ल विडियो में दी गई जानकारी जियोतिशाचार्य अनुसार है, लोकल एटीम इसकी पुष्टी नहीं करता है,